हेलो बच्चों, first of all आईए question को read करते हैं, the question is what is the maximum value of sin square x यहाँ पर 4 option given है, a, b, c and d और हमें इन में से correct option choose करना है तो आईए question को solve करते हैं question को solve करने से पहले हम लोग देख लेंगे कि sin x की value कहा से कहा तक vary करती है तो देखिए sin x की value होती है minus 1 से 1 तक, यानि की minimum value minus 1 और maximum value 1 तक तो इसको लिख लेंगे minus 1 से 1 तक इसकी value होती है अब question में हमें find करनी है sin square x की, तो इसके लिए क्या करेंगे, squaring on, on, squaring तो अगर हम लोग square करते हैं, then we get, यहाँ पर तो देखिए sin square x आ जाएगा ठीक है, अब 1 का square अगर हम लोग करेंगे, तो maximum value sin square x की कितनी मिलेगी 1 मिलेगी, अब यहाँ पर भी अगर हम लोग देखें, तो इसकी value कितनी हो सकती है, minimum value क्योंकि sin square x की बात आ रही है, तो maximum value तो 1 हो गई, minimum value कितनी हो जाएगी, 0 हो जाएगी हमसे question में क्या पूछा गया है, maximum value के बारे में, तो maximum value कितनी हो सकती है, 1 which is option number c, तो correct answer हो जाएगा option c, I hope आपको यह question समझ में आया होगा, thank you झाल, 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